फाइनली जितने भी छात्रों ने UP scholarship के लिए फॉर्म को अप्लाई कर लिया है तो फाइनली सभी स्टूडेंट लगातार कमेंट कर रहे थे कि सर मेरे स्टेटस में enrolment roll number mark not match with university uploaded data ऐसा प्रॉब्लम शो कर रहा है तो मेरा फॉर्म कब तक वेरीफाई होगा। तो गाइस सबसे पहले आपके जानकारी के लिए बता दें कि UP scholarship में सेवेंटी परसेंट ऐसे बच्चे हैं जिनके स्टेटस में सेम ऐसा प्रॉब्लम शो कर रहा है, तो क्या सभी के तो फॉर्म वेरीफाई नहीं हो पाएंगे, लेकिन गाइस फोर्टी परसेंट बच्चे के फॉर्म वेरीफाई हो सकते हैं, फिफ्टी परसेंट बच्चों के फॉर्म वेरीफाई हो सकते हैं। तो आज की वीडियो में हम डिटेल से यही जानने वाले हैं कि ऐसे कौन से स्टूडेंट होंगे किनका फॉर्म वेरीफाई होगा, किनका फॉर्म वेरीफाई नहीं होगा। तो गाइस प्लीज़ आप वीडियो को कंप्लीटली वॉच करना ताकि आपको सभी चीज़ें डिटेल से पता लग पाए। अब गाइस आपके जानकारी के लिए सबसे पहले हम बता दें कि आपने फॉर्म को तो अप्लाई कर लिया है, अगर आपके स्टेटस में ऐसा प्रॉब्लम शो कर रहा है तो इसका सबसे बड़ा जो रीजन होता है शो करने का, चाहे आपके पूर्णांक में कोई प्रॉब्लम्स हो, चाहे आपके प्राप्तांक में कोई प्रॉब्लम्स हो, या फिर आपके इनरोलमेंट या फिर रोल नंबर में कोई प्रॉब्लम हो, इसकी वजह से आपका फॉर्म ऐसा शो कर रहा है। तो गाइस यहाँ पे क्या होता है कि आपको लग रहा है अगर आपने इस गलती को पकड़ लिया है, मतलब कि आपको पता चल गया कि आप आपके पूर्णांक में ही प्रॉब्लम है या फिर आपके प्राप्तांक में ही प्रॉब्लम है या फिर आपके इनरोलमेंट नंबर में ही प्रॉब्लम है, तो डेफिनेटली आप उसको सही कर पाएंगे। तो गाइस आपका फॉर्म वेरीफाई होगा। अगर मान लीजिए क्या होता है कि आपने अपने गलती को पकड़ ही नहीं पाया कि क्या प्रॉब्लम इसमें है, क्यों ऐसा शो कर रहा है, तो आपने कुछ करा भी नहीं होगा, तो इस केस में गाइस आपके फॉर्म वेरीफाई नहीं होंगे। आप जब भी स्टेटस अपडेट होगा आप देख लेना कि मैं आपको आज बता रहा हूं और ये आपके साथ कल होगा। इसीलिए गाइस मैं आपको बता रहा था कि आप हमारे इंस्टाग्राम आईडी पे मैसेज करें, आपकी क्या प्रॉब्लम्स है मैं आपको डिटेल से बताऊंगा और मैं आपका स्टेटस चेक करूंगा, मैं आपकी प्रॉब्लम को रिजॉल्व भी करूंगा। लेकिन बच्चे क्या बोल रहे हैं कि सर मेरे स्टेटस में कोई प्रॉब्लम तो है ही नहीं है, फिर भी मेरा ऐसा शो कर रहा है। गाइस ऐसे तो नहीं है कि वो आपका खुद कुछ भी गलत शो करने लगेगा, तो ये आप गलत, यहाँ पे आप गलत हैं, यहाँ पे कोई ना कोई ऐसी मिस्टेक है गाइस जो मैंने आपको बताया है, इसकी वजह से आपका ऐसा फॉर्म शो कर रहा है। तो गाइस अगर आपने अपने गलती को पकड़ा होगा, सही किया होगा, तो डेफिनेटली आपका फॉर्म वेरीफाई होगा। अब गाइस मैं पहले आपको ऑफिशियल नोटिस दिखा दूं ताकि आपको सब कुछ समझ में आए। गाइस मैं आपको जो भी चीज़ें बता रहा हूं ऑथेंटिक बता रहा हूं, तो गाइस प्लीज़ वीडियो को बने रहना। आपको मैं जो भी चीज़ें प्रोवाइड करूंगा सौ परसेंट गाइस मैं आपको अच्छी चीज़ें ही प्रोवाइड करूंगा। अब यहाँ पे गाइस आपको बताया गया है कि त्रुटिपूर्ण आवेदन को छात्रवृत्ति स्तर से सही करना, यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे मतलब कि जो आपकी गलतियां हैं इसको सही करने का जो डेट गाइस है बारह फरवरी से लेकर पंद्रह फरवरी तक। तो गाइस यहाँ पे ये डेट तो आपका आपका खत्म भी हो चुका है। अब यहाँ पे गाइस क्या होता है, नेक्स्ट यहाँ पे नीचे हम आते हैं तो आपको बताया जा रहा है कि एनआईसी द्वारा पुनः स्क्रूटनी करना, मतलब कि गाइस यहाँ पे क्या है कि आपने जो आपकी गलतियां हैं, आपने जिसके लिए संशोधन किया है, तो इसका जो गाइस वेरिफिकेशन का डेट है 19 फरवरी से लेकर आपका 26 ऑफ फरवरी। तो गाइस मतलब कि आपके पास तीन से दो से तीन दिनों का टाइम बचा हुआ है। अगर हम बात करें जब भी आप वीडियो देख रहे होंगे तो इस केस में गाइस अगर आपने सब कुछ सही कर लिया होगा तो आपका फॉर्म ऑटोमेटिक वेरीफाई हो जाएगा। अदरवाइज गाइस आपका फॉर्म वेरीफाई नहीं होने वाला है, आपका पैसा भी नहीं आने वाला है। और गाइस मान लीजिए आपका पेंडिंग का प्रॉब्लम शो कर रहा है, फिर कोई अदर प्रॉब्लम शो कर रहा है, तो इसमें भी सेम चीज़ें लागू होंगी, इसमें कोई डिफरेंट चीज़ें नहीं बन के आएंगी, उसके लिए सेम चीज़ें ही लागू लागू होंगी। अगर आपका सस्पेक्टेड है, डुप्लीकेट इनकम का प्रॉब्लम है, तो गाइस इसका देखिए जो रीजन होता है कि आप सब सेम भाई बहन किसी एक, एक मतलब कि ये मान लीजिए क्या होता है कि जो दो भाई बहन होते हैं वो सेम UP scholarship के लिए फॉर्म को अप्लाई करते हैं और सेम डॉक्यूमेंट देते हैं। मान लीजिए जो आपके फादर का डॉक्यूमेंट होगा वो दोनों का डॉक्यूमेंट तो सेम ही होगा, तो इस केस में डुप्लीकेट का प्रॉब्लम शो करता है, तो इस पर आप ध्यान देना। अब गाइस हम बात करते हैं कि आपका फॉर्म जो वेरिफिकेशन होने वाला है तो उसका स्टेटस आप कहाँ से देख पाएंगे। तो गाइस आपको अपने स्टेटस को देखने के लिए गूगल पे सर्च करना होगा C M help dot in. Guys सभी के फॉर्म वेरीफाई होने शुरू हो चुके हैं, तो आप गूगल पे सर्च करें C M help dot in, यहाँ पे आपके सामने सी एम हेल्प की ऑफिशियल वेबसाइट आ जाएगी। आप यहाँ पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे क्लिक करने के बाद आप एक नए इंटरफेस पे आ जाएंगे। यहाँ पे आने के बाद आपको जस्ट आउट नीचे आना होगा। अब यहाँ पे गाइस जैसे ही आप आते हैं यहाँ पे आप देख पाओगे UP scholarship status 2023-24, आपको यहाँ पे क्लिक करना होगा। यहाँ पे क्लिक करके आप सब इजीली एक नए पेज पे आएंगे। इसके बाद आपको गाइस फिर से नीचे आ जाना है। नीचे आने के बाद आप यहाँ पे देख पाएंगे यहाँ पे जो भी आपका कोर्स है, क्लास है, यहाँ पे दिया गया है नाइन टेंथ वाले फ्रेश वाले, यहाँ पे देखिए नाइन प्री मैट्रिक नाइन टेंथ वाले स्टेटस जो भी आपका है फ्रेश वाले फ्रेश पे क्लिक कर देंगे और रिन्यूअल वाले रिन्यूअल पे। अगर इलेवन ट्वेल्व के छात्र आप हैं तो फ्रेश वाले फ्रेश पे, रिन्यूअल वाले रिन्यूअल पे क्लिक करके गाइस आप सब अपने स्टेटस की जांच कर सकते हैं। इंटरमीडिएट वाले जो अदर देन इंटरमीडिएट के छात्र हैं यहाँ पे क्लिक करके अपने स्टेटस की जांच कर सकते हैं। तो रिन्यूअल पे जैसे हम क्लिक करेंगे गाइस तो हमारे पास ऐसा डिटेल ओपन होगा जहां पे हमें अपना रजिस्ट्रेशन नंबर डालना होगा, डेट ऑफ बर्थ डालना होगा, पासवर्ड डालना होगा और सबमिट पे क्लिक करना होगा गाइस। यहाँ पे देखिए रजिस्ट्रेशन नंबर यहाँ पे है, यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ है, यहाँ पे पासवर्ड है और यहाँ पे नीचे आएंगे तो यहाँ पे कैप्चा है। कैप्चा फिलअप करने के बाद आपको सबमिट पे क्लिक कर देना है, आपका स्टेटस शो करने लग जाएगा। तो गाइस आप अपने स्टेटस की जांच लगातार करते रहें क्योंकि आपका जो फॉर्म है वेरीफाई होने वाला है। दो से तीन दिनों के अंदर सभी के फॉर्म वेरीफाई हो जाएंगे। अगर आपको जो मैंने रूल बताए हैं आपने उसका उल्लंघन नहीं किया होगा तो डेफिनेटली आपका फॉर्म वेरीफाई हो जाएगा। तो बाय बाय, टेक केयर, फिर से मिलते हैं अगले में। Bye bye, take care.